हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल JkOnlineTips पर। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे हिस्ट्री के वीवीआई ऑब्जेक्टिव्स क्वेश्चन के आंसर। यूनिट 4 बौद्ध धर्म एवं सांची स्तूप के विशेष संदर्भ में प्राचीन भारतीय धर्मों का इतिहास। तो आइए जानते हैं क्वेश्चन नंबर 1, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? इसका आंसर गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा कपिलवस्तु के लुम्बिनी में। गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था कपिलवस्तु के लुम्बिनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में, पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया सिद्धांत क्या जोड़ा? नया सिद्धांत क्या जोड़ा? तो इसका सही आंसर होगा ब्रह्मचर्य, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देख लेते हैं, श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध, श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? तो इसका सही आंसर होगा जैन। जैन धर्म से है श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध। ये दो भागों में बंट गया था बाद में, जैन धर्म श्वेतांबर और दिगंबर के रूप में। फिर आगे देख लेते हैं, आर्यों की सभ्यता, आर्यों की सभ्यता किस नाम से जानी जाती है? आर्यों की सभ्यता किस नाम से जानी जाती है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, वैदिक सभ्यता, ऑप्शन नंबर सी। फिर आगे देख लेते हैं, आर्यों का सबसे प्रमुख पशु कौन था? आर्यों का सबसे प्रमुख पशु कौन था? तो इसका सही आंसर होगा गाय या बैल या सांड या घोड़ा। तो इसका सही आंसर होगा गाय। आर्यों का जो सबसे प्रमुख पशु था वो क्या था? गाय। फिर नेक्स्ट देख लेते हैं, आर्यों का प्रिय पेय क्या था? आर्यों का प्रिय पेय, पेय पदार्थ क्या था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सोमरस। फिर है महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुआ। महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण की प्राप्ति कहाँ हुआ था?
तो इसका सही आंसर है कुशीनगर में, ऑप्शन नंबर सी, कुशीनगर में इनका महापरिनिर्वाण हुआ था। फिर है बुद्ध, बुद्ध का सारनाथ में दिया प्रथम प्रवचन, प्रथम प्रवचन क्या था? तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा धर्म चक्र परिवर्तन। ये जो बुद्ध सारनाथ में दिए थे अपना प्रथम प्रवचन, वो क्या था? बुद्ध का धर्म चक्र परिवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, बुद्ध के अष्टांगिक मार्ग में कौन सा सिद्धांत नहीं था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सम्यक चरित्र, ये नहीं था। फिर है निम्न में कौन गौतम बुद्ध के शिष्य थे? गौतम बुद्ध के शिष्य कौन थे? इसका सही आंसर होगा गौतम बुद्ध के सभी थे शिष्य, आनंद एवं उपाली, कश्यप भी थे, सारिपुत्र एवं गोद्रलायन ये भी थे। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन, किसके शासनकाल में बौद्ध धर्म का विभाजन हीनयान और महायान में हो गया था? जो जैन धर्म था फ्रेंड, उसका जो विभाजन हुआ था वह हुआ श्वेतांबर और दिगंबर के रूप में। आज जो बौद्ध धर्म था उसका जो विभाजन हुआ था हीनयान और महायान में। तो किसके काल में, शासनकाल में हुआ था, ये बताना है। तो इसका सही आंसर होगा कनिष्क। कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध धर्म बट गया था। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन, गौतम बुद्ध के गृह त्याग की घटना, गृह त्याग की घटना को बौद्ध ग्रंथ में क्या कहा गया है? गृह त्याग की घटना को बौद्ध धर्म में क्या कहा गया है? इसका सही आंसर होगा महाभिनिष्क्रमण, महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने, गौतम बुद्ध ने बौद्ध संघ की स्थापना, बौद्ध संघ की स्थापना कहाँ की थी? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सारनाथ में, ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म के, कौन सा धर्म? बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म के भारत में पतन का क्या कारण नहीं है? क्या कारण नहीं है ये बताना है। तो बौद्ध विहारों की संपत्ति, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। बौद्ध विहारों की संपत्ति धर्म, ये बौद्ध धर्म के पतन का कारण नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध जो गौतम बुद्ध थे किस कुल से संबंधित थे? संबंधित थे किस कुल से संबंधित थे? तो इसका सही आंसर होगा शाक्य कुल, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। गौतम बुद्ध जो थे वो शाक्य कुल के थे, शाक्य फ्रेंड। फिर है, निम्न में प्राचीनतम वेद कौन है? प्राचीनतम वेद का नाम बताना है। सबसे प्राचीन वेद है, वेद चार हैं, सामवेद, ऋग्वेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद। लेकिन जो सबसे ओल्ड वेद है वो है ऋग्वेद। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राग प्राग्वैदिक कालीन लोग किसकी पूजा करते थे? प्राग, तो इसका सही आंसर होगा प्राग्वैदिक कालीन के जो लोग थे वे प्रकृति की पूजा करते थे, नेचर की। फिर है नेक्स्ट है, ऋग्वैदिक समाज था, कैसा समाज था? तो ये था पितृसत्तात्मक। कैसा समाज था? पितृसत्तात्मक समाज था। वेद का अर्थ है ज्ञान, इसका सही आंसर होगा। वेद का अर्थ क्या है? तो ज्ञान है। ये क्वेश्चन है, ऋग्वेद के पुरुष सूक्त में, पुरुष सूक्त में सर्वप्रथम किसका वर्णन मिलता है? ऋग्वेद में, ऋग्वेद के पुरुष सूक्त में किसका वर्णन मिलता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, शूद्र का वर्णन मिलता है पुरुष सूक्त में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद में मंडलों की संख्या कितनी है? कितना मंडल में बटा हुआ है ऋग्वेद? तो इसका सही ऑप्शन होगा option number A, ten. Ten मंडल में ऋग्वेद बटा हुआ है। जैनियों के, जैनियों के जो जैन धर्म के मानने वाले हैं उनको जैनियों बोला जाता है, जैन धर्म के मानने वाले।
तो जैनियों के प्रथम तीर्थकर थे, जैनियों के प्रथम तीर्थकर थे ऋषभदेव। कौन थे? ऋषभदेव। और अंतिम कौन थे? महावीर। अंतिम कौन थे फ्रेंड? महावीर। फिर है क्वेश्चन नंबर 23, सर्वमान्य, सर्वमान्य मत के अनुसार आर्य कहाँ के मूल निवासी थे? सर्वमान्य के मत के अनुसार। तो इसका सही आंसर होगा Madhya Asia, option number C, Madhya Asia के निवासी थे आर्य। कहाँ के थे? मध्य एशिया के निवासी थे। अगला क्वेश्चन है, उपनिषद मूलतः किस प्रकार के ग्रंथ हैं? उपनिषद मूलतः किस प्रकार के ग्रंथ हैं? तो इसका सही आंसर होगा दार्शनिक, फिलोसफिक। ये दार्शनिक, इसका सही आंसर होगा उपनिषद मूलतः दार्शनिक ग्रंथ है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित, निम्नलिखित वर्षों में किसे उपनयन, उपनयन संस्कार देने का अधिकार नहीं था? उपनयन संस्कार देने का अधिकार नहीं था। तो इसका आंसर होगा शूद्र, ऑप्शन नंबर डी। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, शूद्र। फिर क्वेश्चन है, योगजा कोई, योगजा कोई नामक स्थान किस, कहाँ पे है? यानी कि योगजा कोई नामक स्थान कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा एशिया माइन। कहाँ स्थित है? एशिया माइन में। नेक्स्ट है, प्राचीन भारत में द्वितीय शहरीकरण कब हुआ था? प्राचीन भारत में द्वितीय सेकेंड, सेकेंड शहरीकरण कब हुआ था? सेकेंड शहरीकरण कब हुआ था? इसका ऑप्शन होगा प्राक, प्राक मौर्यकाल में, ऑप्शन नंबर सी, प्राक मौर्यकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीनयान, हीनयान और महायान, हीनयान और महायान संप्रदाय किस धर्म से संबंधित है? तो हम बताए कि हीनयान और महायान किस धर्म के थे? तो बौद्ध धर्म के थे। ये बौद्ध धर्म दो भाग में बटा हुआ था, हीनयान और महायान। फिर है, जिस बोधि वृक्ष के नीचे बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ उसे किसने नष्ट कर दिया था? जिस बोधि वृक्ष के नीचे बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ उसे किसने नष्ट कर दिया था? शशांक, तोरामन, बख्तियार खिलजी या मिहिरकुल? तो इसका सही आंसर होगा option number A Shashank, option number A. Next question है, धर्म चक्र परिवर्तन क्या है? धर्म चक्र परिवर्तन क्या है? तो ये क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा प्रथम उपदेश। धर्म चक्र परिवर्तन क्या है? तो प्रथम उपदेश था। अगला है, गौतम बुद्ध को ज्ञान किस नदी के किनारे मिला था? किस नदी के किनारे मिला था? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, निरंजना नदी के किनारे गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। अगला क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध, महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। अगला क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध को ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ? महात्मा बुद्ध को ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बोधगया में। महात्मा बुद्ध को ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ था? तो बोधगया में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध को ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ? ये तो बोधगया होगा, बोधगया में, बोधगया में। चलिए अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध के समकालीन, गौतम बुद्ध के समकालीन मगध सम्राट कौन था? मगध सम्राट। तो इसका सही आंसर होगा बिंबिसार, ऑप्शन नंबर बी, यही था मगध के सम्राट। गौतम बुद्ध को खीर खिलाने वाली स्त्री का नाम क्या था? यानी गौतम बुद्ध को जो खीर खिलाई थी उसका नाम क्या था? अम्बपाली, सालवती या गौतमी या सुजाता? तो इसका सही आंसर होगा option number D, Sujata. Sujata खीर खिलाई थी गौतम बुद्ध को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथी बौद्ध परिषद किस शासन शासक के काल में हुई थी? चौथी बौद्ध परिषद, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कनिष्क के शासनकाल में।
अगला क्वेश्चन है, प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राजगृह में। प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ हुआ था? तो राजगृह में हुआ था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ हुआ था? द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा वैशाली। वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? चतुर्थ और अंतिम चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन श्रीनगर में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक आर्यों के युद्ध देवता कौन थे? ऋग्वैदिक आर्यों के मुख्य देवता जो थे वो इंद्र थे, वो इंद्र को ही देवता मानते थे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद में वर्णित, ऋग्वेद में वर्णित द-, दशराग युद्ध, दशराग युद्ध किस नदी के किनारे हुआ था? तो ये किस नदी के किनारे हुआ था? तब परुष्णी नदी के किनारे। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, परुष्णी नदी के किनारे दशराज युद्ध हुआ था। फिर है, महावीर जैन को किस नदी के किनारे ज्ञान की प्राप्ति हुई? महावीर जैन को किस नदी के किनारे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा रिजुपालिका। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, रिजुपालिका। फिर अगला क्वेश्चन है, किस वंश ने, किस वंश ने बौद्ध धर्म को संरक्षण प्रदान किया? तो इसका सही आंसर होगा इंडो ग्रीक। इंडो ग्रीक वंश ने बौद्ध धर्म को संरक्षण प्राप्त किया। फिर है अगला क्वेश्चन, सांची का स्तूप मूलतः किस मौर्य शासक ने बनवाया? सांची का स्तूप, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अशोक ने बनवाया सांची का स्तूप। फिर क्वेश्चन है, वैदिक सभ्यता थी, कैसी सभ्यता थी वैदिक सभ्यता, ये बताना है। तो ये ग्रामीण सभ्यता थी, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। फिर है, त्रिरत्न किस धर्म से संबंधित है? त्रिरत्न किस धर्म से संबंधित है? तो इसका सही आंसर होगा जैन धर्म। किससे संबंधित है? जैन धर्म से।
ये त्रिरत्न जैन धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिपिटक, त्रिपिटक किस धर्म से संबंधित है? तो इसका सही आंसर होगा बौद्ध धर्म। फिर अगला क्वेश्चन है, तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ हुआ कहाँ हुआ था? तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा Pataliputra, option number A Pataliputra. Next question है, जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर कौन थे? जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर थे Mahavir Swami, option number, option number D. Next question है, सांची का स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो इसका सही आंसर होगा बौद्ध धर्म। सांची का स्तूप किससे संबंधित है? बौद्ध धर्म से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर का बचपन का नाम क्या था? तो महावीर के बचपन का नाम क्या था? ये महावीर वर्धमान। उसके बाद है अगला क्वेश्चन है, प्रथम जैन, प्रथम जैन संगीति कहाँ हुई थी? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पाटलिपुत्र में। अगला क्वेश्चन है, स्तूप किस धर्म से संबंधित है? स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो इसका सही आंसर होगा बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म से संबंधित है स्तूप, स्तूप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुत पिटक किस धर्म से संबंधित है? तो इसका भी होगा बौद्ध धर्म। सुत पिटक बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगला है, अंगुत्तर, अंगुत्तर निकाय किसका धर्म ग्रंथ है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए बौद्ध, बौद्ध का। अंगुत्तर निकाय किसका धर्म है? ग्रंथ बौद्ध का। अंतिम क्वेश्चन है, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा कुंडलवन, वैशाली में, बिहार, वैशाली के बिहार में। तो फ्रेंड, ये है आपका 56 क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूँ कि आपके काम की ये सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे और 2022 के जो एग्ज़ाम आने वाली है उसमें आप अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएंगे। धन्यवाद फॉर वाचिंग दिस वीडियो।